सीखेंगे सीधा समानुपात। अमित ने 20 रुपए में दो चॉकलेट खरीदी और निशा ने 40 रुपए में चार चॉकलेट खरीदी। क्या आप बता सकते हैं किसकी चॉकलेट महँगी थी? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। हम कह सकते हैं कि अमित द्वारा खरीदी गई चॉकलेट की संख्या और निशा द्वारा खरीदी गई चॉकलेट की संख्या का अनुपात दो अनुपात चार यानी एक अनुपात दो है। इसी तरह उनके मूल्यों का अनुपात यानी रेशो बीस अनुपात चालीस यानी एक अनुपात दो है। इससे यह ज्ञात होता है कि चॉकलेट की संख्या दो गुना हुई है, इसी तरह उनका मूल्य भी दो गुना हुआ है। इस तरह से यहाँ चॉकलेट का मूल्य उनकी संख्या पर निर्भर है। हम कह सकते हैं कि यहाँ चॉकलेट की संख्या का अनुपात और उनके मूल्यों का अनुपात समान है। इस तरह से यदि दो अनुपात समान हैं तो वे समानुपात यानी प्रपोर्शन में होते हैं। अनुपातों में समानता दर्शाने के लिए इस चिन्ह का या इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। चूँकि यहाँ समानुपात की स्थिति है, इसलिए हम कह सकते हैं कि अमित और निशा दोनों के लिए चॉकलेट का मूल्य समान था, यानी किसी की भी चॉकलेट महँगी नहीं थी। कई बार हमारे सामने ऐसी स्थितियाँ आती है जब एक राशि यानी क्वांटिटी के बढ़ने से दूसरी भी बढ़ती है। जैसे यदि चॉकलेट की संख्या में वृद्धि होती है तो अवश्य उनके मूल्य में भी वृद्धि होगी, लेकिन प्रत्येक स्थिति में चॉकलेट की संख्या का अनुपात और उनके मूल्यों का अनुपात समान होगा। यदि इस प्रकार एक राशि x में वृद्धि होने पर दूसरी राशि y में इस प्रकार वृद्धि हो कि अनुपात x बटे y में कोई बदलाव नहीं हो, तो हम कह सकते हैं कि x और y में सीधा या प्रत्यक्ष समानुपात यानी डायरेक्ट प्रपोर्शन है। ऐसी स्थिति में x बटे y एक अचर यानी कांस्टेंट होता है। चलिए इसे k माने, जहाँ k एक धनात्मक संख्या यानी पॉजिटिव नंबर है।
ऐसी स्थिति में x k गुणा y होता है। सीधे अनुपात की स्थिति में यदि x के मान x1, x2, x3 इत्यादि हो और संगत y के मान क्रमशः y1, y2, y3 इत्यादि हो तो हम लिख सकते हैं x1 बटे y1 बराबर x2 बटे y2 बराबर x3 बटे y3 इत्यादि बराबर k। इससे यह ज्ञात होता है कि ऐसी स्थिति में दोनों राशियाँ सीधे विचरण करती है, यानी कि अनुक्रमानुपाती यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जिसे हम इस प्रकार दर्शाते हैं। इस संकेत का अर्थ है के समानुपाती है। इस तरह से इस कथन को हम पढ़ते हैं, x y के समानुपाती है, जैसे इस स्थिति में चॉकलेट की संख्या चॉकलेट के मूल्य से समानुपाती है। अब चलिए कुछ स्थितियों में सीधा समानुपात और अच्छे से समझें। एक मशीन एक दिन में कुछ वस्तुएँ बनाती है। यदि हम मशीनों की संख्या बढ़ाएँ तो बनने वाली वस्तुओं की संख्या पर क्या प्रभाव होगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। यहाँ मशीनों की संख्या जिस अनुपात में बढ़ेगी या कम होगी, उसी अनुपात में वस्तुओं की संख्या भी बढ़ेगी या कम होगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि मशीनों की संख्या और बनने वाली वस्तुओं की संख्या में सीधा समानुपात है। क्या दीवार का क्षेत्रफल और उसे पेंट करने के लिए रंग की आवश्यक मात्रा में भी सीधा समानुपात है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। हमें दीवार के क्षेत्रफल के अनुसार रंग की मात्रा आवश्यक होगी, यानी कि जिस अनुपात से क्षेत्रफल बढ़ेगा या घटेगा, उसी अनुपात से रंग की मात्रा भी बढ़ेगी या घटेगी। इसलिए दीवार का क्षेत्रफल और उसे पेंट करने के लिए रंग की आवश्यक मात्रा में भी सीधा समानुपात है। एक निश्चित काम के लिए क्या मजदूरों की संख्या और समय में भी सीधा समानुपात है? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही। इनमें सीधा समानुपात नहीं हो सकता, क्योंकि यदि मजदूरों की संख्या बढ़ती है तो समय कम लगेगा, जबकि यदि मजदूरों की संख्या घटती है तो समय अधिक लगेगा। ऐसी स्थिति में सीधा समानुपात नहीं होता, बल्कि प्रतिलोम समानुपात यानी इनवर्स प्रोपोर्शन होता है, जिसे हम अगले वीडियो में अच्छे से समझेंगे। तो आज हमने सीधा समानुपात के बारे में जाना। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण देखेंगे।